नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS PR और मैं हूं आपके साथ ज्योति सिन्हा। देखिए, Loksabha Chunav को लेकर एक और जहां चुनाव आयोग सख्त है और सजग है, तो वहीं लगातार छापेमारी भी कर रही है। इसी क्रम में आपको बता दें, Gaya से Kolkata जा रही बस से एक करोड़ नौ लाख पचास हजार रुपए बरामद किए गए हैं। इतनी बड़ी राशि के साथ साथ तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तीनों से पुलिस पूछताछ कर रही है। वहीं आपको बता दें कि तीनों गिरफ्तार लोग Gaya के रहने वाले हैं। पुलिस पूछताछ में जुटी है और ये जानकारी ले रही है कि आखिर इतनी बड़ी राशि लेकर के ये तीनों युवक Gaya से Kolkata क्यों जा रहे थे, क्या इसका connection Loksabha Chunav से था। बता दें कि इस मामले को लेकर के पुलिस के अनुसार तीनों व्यक्तियों को लेकर पूछताछ की जा रही है। वहीं पुलिस तीनों लोगों से पैसे के स्रोत के बारे में जानकारी निकालने में लगी है। गिरिडीह एसपी दीपक कुमार शर्मा ने गुप्त सूचना पर बगोदर एसडीपीओ धनंजय कुमार राम के नेतृत्व में टीम गठित की। इसके बाद वाहन चेकिंग शुरू की थी। बुधवार देर रात जीटी रोड औरा चौक के पास वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया, जिसमें दो व्यक्तियों के पास से सड़सठ लाख रुपए और एक के पास से बयालीस लाख पचास हजार रुपए बरामद किए गए थे। राज्य के विभिन्न जिलों में जारी वाहन चेकिंग अभियान Loksabha Chunav को लेकर राज्य भर में लगातार वाहनों की चेकिंग की जा रही है। गिरिडीह जिला प्रशासन भी लगातार कार्रवाई कर रहा है। इसके लिए एसएफटी और एसएसटी स्थानीय निगरानी दल का गठन किया गया है, जिसके द्वारा लगातार छापेमारी की जा रही है। इसी निमित्त यह कार्रवाई की गई और इतनी बड़ी राशि बरामद की गई है। बता दें, छापेमारी दल में एसडीपीओ धनंजय कुमार राम के अलावा एसडीएम विपिन कुमार दुबे समेत कई पुलिस पदाधिकारी शामिल रहे। Gaya से बंगाल जा रही बस में बगोदर के पास जांच की गई, जहां से तीन युवकों के पास से एक करोड़ नौ लाख रुपए जब्त किए गए हैं। इस मामले में तीनों को पुलिस हिरासत में लेकर पूछताछ में जुटी है। इस घटना के बाद इनके Gaya स्थित घर पर पुलिस और तकनीकी शाखा की टीम जांच कर रही है। साथ ही परिजनों से भी पूछताछ की जा रही है। पूछताछ में ये भी मामला सामने आ रहा है कि इसमें से एक व्यक्ति गोल्ड का काम करता है। वहीं उनकी मां और चचेरे भाई इस संबंध में पूछताछ की और उनके कमरे की जांच भी की। इस दौरान पुलिस को जांच में कुछ भी नहीं मिला है। हालांकि पुलिस इस मामले को लेकर के गहनता से कार्रवाई में जुटी है। Bureau report, news PR live, Patna.